Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिवंगत कांग्रेस नेता सदानंद सिंह को श्रद्धांजलि देने के लिए उनके पैतृक गांव कहलगांव हेलीकॉप्टर से पहुंचे, जिसके बाद थाना रोड स्थित कहलगांव के कोल्ड स्टोरेज में आयोजित श्रद्धांजलि सभा में पहुंचकर सीएम ने दिवंगत पूर्व विधायक सदानंद सिंह के तैलचित्र पर पुष्पांजलि अर्पित करते हुए उन्हें श्रद्धांजलि दी। सदानंद सिंह के श्राद्ध कार्यक्रम में मुख्यमंत्री के साथ शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी, भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी भी मौजूद रहे। वहीं इनके अलावे राज्यसभा सांसद और पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी और Bihar सरकार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन, भागलपुर विधायक अजीत शर्मा, कांग्रेस नेता शकील अहमद खान, विधायक ललन पासवान, अली अशरफ सिद्दीकी सहित कई विधायक, सांसद और सभी दल के नेता और बड़ी संख्या में कार्यकर्ता सदानंद सिंह के श्राद्ध कार्यक्रम में शामिल होने कहलगांव पहुंचे। इन नेताओं ने भी सदानंद सिंह को श्रद्धांजलि दी।
भैया पीछे आ जाइए, फटाक से पीछे आ जाइए भैया।
ललमटिया ओपी क्षेत्र के एक मोहल्ले में बीते शनिवार करीब शाम पाँच बजे आठ वर्षीय मासूम के साथ अप्राकृतिक यौनाचार की घटना हुई। वहीं पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी मोहम्मद इलियास को धर दबोचा। मासूम की मां ने ओपी में लिखित आवेदन देकर प्राथमिकी दर्ज कराई है। वहीं मासूम की मां ने कहा कि मोहम्मद इलियास मेरे बेटे को चप्पल दिलाने के बहाने सुनसान जगह ले जाकर अप्राकृतिक यौनाचार किया। मामले पर ओपी प्रभारी मिथिलेश कुमार ने बताया कि आवेदन के आधार पर पुलिसिया कार्रवाई में आरोपित को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है।
मेरे बच्चे को ले गया मतलब चप्पल के बहाने से।
कौन ले गया?
वही जो आदमी है आया था तो च बोली चलो बेटा तुमको चप्पल दिला देंगे।
हम्म।
तो गया बच्चे का लालच चला गया, उसको कुछ दूर ले जाके उसके साथ गलत काम किया। और जब हम खोजने निकले तो वहाँ देखे कि ये रो रहा।
हम्म।
जब पूछे तो वो बताया मेरे साथ ऐसे ऐसे करा।
क्या किया था?
तो वो आदमी करा मर्द।
क्या नाम है उसका?
उसका नाम है इलियास, मोहम्मद इलियास, ऐसे नकट्टा बोला जाता।
हाँ। कहाँ घर है?
उसका हुआ सिकंदर होटल कभी नाथ नगर, मोमिन टोला।
कब हुआ ये घटना?
चार बजे शाम में ले।
कांग्रेस के दिग्गज नेता एवं कहलगांव से नौ बार प्रतिनिधित्व करने वाले पूर्व विधायक सदानंद सिंह के श्राद्ध क्रम में भाग लेने के लिए बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा भागलपुर पहुंचे। सर्किट हाउस में भाजपा कार्यकर्ताओं ने बुके देकर उनका स्वागत किया। विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा सड़क मार्ग से कहलगांव पहुंचे और कहलगांव स्थित उनके घर पहुंचकर सदानंद सिंह की तस्वीर पर पुष्प अर्पण कर श्रद्धांजलि दी। विधानसभा स्पीकर ने कहा कि सदानंद सिंह को न केवल कांग्रेस बल्कि सभी दलों से अच्छे संबंध थे और पूरे बिहार के लिए सियासत के धरोहर थे। उन्होंने उनके निधन को बिहार की राजनीति के लिए अपूरणीय क्षति करार दिया।
हमारे विधानसभा के अध्यक्ष स्वर्गीय सदानंद बाबू की श्रद्धांजलि अर्पित करने आए हैं और बहुत ही मिलनसार, अनुभवी और सबको लेके चलने वाले मृदुभाषी थे। इनका स्नेह सबको मिलते रहता था।
भागलपुर के जगदीशपुर प्रखंड में दूसरे चरण में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर आदर्श ग्राम पंचायत शाहजंगी में लगातार दो बार से मुखिया रहे और तीसरी बार चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे सबाना खातून और उनके पति मुखिया प्रतिनिधि मोहम्मद मंजूर लगातार समर्थकों के साथ पंचायत का डोर टू डोर दौरा कर अपने किए गए विकास कार्यों का मेहनताना मांग रहे हैं। मुखिया प्रतिनिधि मोहम्मद मंजूर शाहजंगी पंचायत के राजाबाड़ी, शाहजंगी, मंसूरी टोला, तारपट्टी, अशरफ नगर, खिलाफत नगर, अजीज नगर सहित कई इलाकों का दौरा किया और लोगों से समर्थन मांगा। इस दौरान मोहम्मद मंजूर ने सबाना खातून के द्वारा किए गए विकास कार्यों को लेकर लोगों से मजदूरी मांगते हुए सहयोग करने की अपील की।
पर अभियान चला रहे हैं, अपील कर रहे हैं कि हमने दो बार जो काम किया है और जितना घर के अंदर रोड नली गाली बनाया है, प्रधानमंत्री आवास योजना का चलाया गया, सरकार के कारण जो रुक गया, अब इलेक्शन के बाद जो काम बचा वो होगा। हर मोहल्ले में चौदह वार्ड में काम हुआ है।
पब्लिक कितना समर्थन मिल रहा है आपको?
पब्लिक का फुल समर्थन है, कहीं कोई टक्कर में नहीं है।
कौन छाप मिल गया आपको?
छह नंबर पर बैगन छाप।
तो लोग को क्या बता रहे हैं?
बस छह नंबर पर बैगन छाप है, भारी बहुमत से विजय बनाना है।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नशा मुक्त बिहार बनाने का सपना को साकार करने के लिए इन दिनों भागलपुर के बबरगंज थाना अध्यक्ष पवन कुमार सिंह लगे हुए हैं। थाना प्रभारी के नेतृत्व में बबरगंज थाना परिसर स्थित इंडोर स्टेडियम में नशा मुक्ति को लेकर जागरूकता सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसमें मुजाहिदपुर थाना अध्यक्ष सुबोध कुमार, पार्षद प्रतिनिधि शशि मोदी, समाजसेवी राकेश केसी, सत्यनारायण शाह सहित बड़ी संख्या में स्कूली छात्र छात्राएं शामिल हुए। कार्यक्रम की शुरुआत बबरगंज थाना अध्यक्ष के द्वारा राष्ट्रगान गाकर किया गया। सेमिनार के दौरान वक्ताओं ने जहां नशे से शारीरिक, आर्थिक और मानसिक रूप से होने वाले परेशानियों को, इससे जान माल के नुकसान से छात्र छात्राओं को अवगत कराया, वहीं छात्र छात्राओं ने भी नशा से होने वाले नुकसान को विस्तार पूर्वक बताते हुए नशा नहीं करने की शपथ ली।
मधुसूदनपुर ओपी क्षेत्र के नूरपुर निवासी महेंद्र प्रसाद ने अपने नाती 10 वर्षीय अर्नब कुमार की गुमशुदगी को लेकर लिखित आवेदन दिया है। महेंद्र प्रसाद ने बताया कि अर्नब ऑरेंज रंग की टी शर्ट व ब्लू रंग का पैंट पहने हैं। बीते शनिवार शाम को नूरपुर से कहीं गुम हो गया है। वहीं उन्होंने कहा कि काफी खोजबीन की गई, लेकिन कोई पता नहीं चल पाया। श्री श्री 108 दुर्गा पूजा महासमिति की सालाना बैठक भागलपुर के स्थानीय धर्मशाला में आयोजित की गई। समिति के अध्यक्ष अभय कुमार घोष उर्फ सोनू घोष की अध्यक्षता में आयोजित बैठक के दौरान समिति के द्वारा पिछले वर्ष किए गए खर्च का ब्यौरा दिया गया। साथ ही नए समिति का गठन भी किया गया। इस दौरान कोविड प्रोटोकॉल के तहत मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित किए जाने और सरकार और जिला प्रशासन के द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार पूजा अर्चना और मेले के स्वरूप पर भी चर्चा की गई। इस दौरान कार्यकारी अध्यक्ष सोनू घोष ने कहा कि कोरोना गाइडलाइन के अनुसार जिला प्रशासन के द्वारा जो गाइडलाइन जारी किया जाएगा, उसी के आधार पर भागलपुर जिले में दुर्गा पूजा समारोह का आयोजन किया जाएगा। बैठक के दौरान जिले के सभी दुर्गा पूजा समिति के मेढ़पति मौजूद थे। भागलपुर के जीरो माइल थाना क्षेत्र के हवाई अड्डा चौक के समीप ई रिक्शा और साइकिल की टक्कर में सबौर रानी तालाब के कछुआ चौक निवासी छात्रा अंजलि की मौत घटनास्थल पर ही हो गई थी, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने जस्टिस फॉर अंजलि नाम के बैनर तले जीरो माइल चौक पर कैंडल मार्च निकाला और जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन से अंजलि की मौत की उच्च स्तरीय जांच कराने और छात्रा की मौत को लेकर मुआवजा एवं परिवार के किसी एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी दिए जाने की मांग की। मृतका के पिता मनोज शर्मा ने बताया कि उसकी बेटी आर्मी की तैयारी कर रही थी, वो पढ़ लिखकर परिवार का भरण पोषण करती, इसलिए जिला प्रशासन एक आश्रित को सरकारी नौकरी दे और इसके अलावा सरकारी प्रावधानों के अनुसार मौत पर मुआवजा भी दे। कैंडल मार्च में बड़ी संख्या में स्थानीय लोग शामिल हुए।